आज हम डिसकस करने आए हैं बेसिकली रिवीजिन कोर्स के बारे में सो कॉम्यूनिटी टैब में रिवीजिन कोर्स का जो स्केडियूल है वो अलड़ी आपको प्रोवाइट कर दिया गया है यानि कौन सी डेट को कितनी टाइमिंग पर हम कौन सा चैप्टर रिवाइज करेंगे 12 की अकाउंटेंसी के लेकर यह आपको अलड़ी प्रोवाइट कर दिया गया है सो यह हम अनाउस्मेंट कर रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट्स को यह इंफोमेशन मिल जाए और वो हमें जॉइन करने जॉइन करने के लिए आपको कोई पेमिंट नहीं करनी है यह लाइफ सेशन होंगे जो कि बिल्कुल फ्री और फोस्ट है इन लाइफ सेशन को जॉइन करने के लिए आपको इसी वीडियो के दिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइट किया गया है उस link के थुरू आप हमारी वीडियो तक पहुंच जाएए और set as a reminder कर दीजे reminder set करने पर जब भे हम वीडियो अपलोड करेंगे उसके बारे में आपको notice मिल जाएगा सो चलिए एक बार detail में understand कर लेते हैं कि इस course में आपको कैसे join करने क्या topics करवाए जाएगे जितना जादा हो सके हमारी इस वीडियो को अपने friend circle में share कर दीजे ताकि वो भी join करें और कुछ benefit उद्गा हो जाए charges आपको कोई pay नहीं करने totally free of post है सो link description में दिये है जल्दी से जाएए और set as a reminder कर दीजे और हाँ अगर आपकी तरफ से कोई suggestion है कि sir ये वला topic इसमें include किया जाना चाहिए या पौन सा topic इसमें जादा important नहीं है तो वो आप suggestions दे सकते हो ताकि हम सिर्फ वो important include करें जो आपके according complicated है confusing है जो important topics होंगे वो तो मैं include करूँगा है सो चलिए एक बाद थोड़ा detail में understand कर लेते हैं इस revision course के बारे में सो चलिए यह हमारे पास complete detail regarding our revision course यह revision course full complete first semester के लिए revision होने वाली है ताकि कोई भी topic आपका छूटने ना पाए और आपकी अच्छे से revision हो जाए सो यह schedule आपको already provide कर दिया गया है यह अभी हमारे पास first schedule है second schedule जल्दी आपको provide कर दिया जाएगा इस schedule में यह आपके पास date provide की गई है 9th August 2020 से हमारा यह schedule start हो जाएगा सो जल्दी से description में आपको video provide कर दिया गई है वहाँ जाकर set as a reminder कर दीजे सो यह proper date है आपके पास one day के gap के बाद regularly हम आपको revision करवाते रहेंगे accountancy के regarding और यह हमारे पास chapters है first two days हमारे पास accounting for non-profit organization होगा then इसके बाद introduction to partnership accounting valuation of goodwill and change in profit sharing ratio admission of a partner को भी हम two days conduct करेंगे so retirement, death और dissolution इसके regarding जल्दी आपको schedule provide कर दिया जाएगा हमारी इस video को at least अपने सभी friend circle में share कर देना तकि उनकी participation हमारे free life session में increase हो पाए so यह हमारे पास complete detail है जो हम topics cover करेंगे chapter wise accounting for non-profit organization में first of all fund based accounting जसमें price fund, tournament fund, sports fund, building fund इनका क्या treatment किया जाता है वो हम understand करेंगे then इसके बाद कुछ special terms होती है कुछ special items होती है जैसे की life membership fees, subscription, entrance fees यह सब होती ही किया है और इनका क्या treatment हमें करना होता है balance sheet, opening और closing दोनों में then last में जो financial statements होती है non-profit organization की वो भी understand करेंगे briefing करेंगे आपको यानि जो points आपको हमेशा confuse करते हैं वो सारे आपके सामने रख देंगे ताकि कोई problem ना हो आपको then इसके बाद next हमारे पास आता है introduction to partnership accounting partnership का basic chapter इसमें हम सारे topics करेंगे basic जो main focus है वो किसके उपर देंगे interest on capital कैसे calculate करते हैं interest on drawing कैसे calculate किया जाता है और commission यह सबसे confusing point होता है after charging, before charging, managers commission हना वो सब करेंगे then past adjustments और guarantee of profit और last में जो very important है profit and loss, appropriation account कैसे prepare किया जाता है क्या treatment समय करने होते हैं वो सब इसमें include किया जाएगा next हमारे पास आता है valuation of goodwill and change in profit sharing ratio overall अगर कहा जाए तो complete summary आपको provide की जाएगी इसमें हमारे पास क्या आएगा जितने भी methods है average profit method, super profit method, capitalization method तीनों cover करेंगे फिर change in profit sharing ratio में gaining ratio, sacrificing ratio different cases में कैसे calculate की जाती है और revaluation account कैसे prepare किया जाता है इसके regarding journal entries और numerical सब understand करेंगे then last हमारे पास आता है admission of a partner very important chapter है इसमें से long question आपको हर बार आता है और इसमें जितने भी topics हैं वो सारे cover करेंगे न calculation of new profit sharing ratio and sacrificing ratio goodwill का treatment क्या किया जाता है admission के time पर accumulated profit, losses, reserves workman compensation reserve investment fluctuation reserve सारे detail manner में और partner का capital account कैसे prepare किया जाता है अगर अगर अब तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe तो करी लीजिए साथ में आपने सभी फ्रेंड्स के साथ हमारे इस वीडियो को share कर दीजिए ताकि उनकी participation जो है वो increase की जा सके और और thanks for your great sport